Hello friends, TCG में आपका सौगत है, आज की Tech News कुछ इस तरह है कि Apple ने अपने एक दसक पूरा होने उपर उसे यादगार बनाने के लिए एक सांदार फीचर वाला iPhone 8 लाँच करना चाहती है तो इसके क्या क्या नए अपडेट्स आए हैं, क्या rumors आए हैं, उसके बारे में हम आपको बताएंगे तो दोस्तों बात करते हैं, इसकी इसकी camera की camera quality based है क्योंकि इसमें 3D camera यूज हो सकता है तो दोस्तों, 3D camera होता क्या है, यह हम आपको बताते हैं आप अपने मुबाइल में गेम खेल रहे हैं तो आप उस करेक्टर की लाइफ फोटो कीछ सकते हैं और अगर आप चाहें तो अपने फेस की 3D इमेज बना कर उस फोटो के करेक्टर से रिप्लेस कर सकते हैं अपने इस एनवर्सरी को यादगार बनाने के लिए एपल और भी नए फीचर्स ला सकता है और भी नए अपडेट ला सकता है तो क्या लाएगा ये तो वक्त ही बताएगा तो हम बात करते हैं जो इसके features के update आए है उसके बारे में इसमें processor के बारे में बताना चाहेंगे कि A12 faster processor हो सकता है और battery power के बारे में 3000 mAh की battery हो सकती है जो की non-removable battery है वी RAM हो सकता है और 64GB से 256GB तरक storage variant में ये आ सकता है अब देखेंगे इसके color के बारे में क्या-क्या colors में आ सकता है ये तो इसमें gold है rose gold है, silver है, black है and grey color में ये आने की संभावना है अब देखते हैं इसके rate के बारे में इसके price के बारे में तो हम 1000 dollar इसका price आ का जा रहा है जैसा कि आप जानते है आईडिया और Godafone के merging की बात चल रही है और ये सब सिर्फ मुके संभानी के zero effect के कारण ही है next update ये है कि भारा सरकार ने एक नया security app mcovers launch किया है जिससे c-tech हैदराबाद ने develop किया है अगला update है Redmi Note 4 का जो कि matte black model में flip card पर flash style एक मार्च को आने वाला है अगला update fingerprint scanner का है जो कि phone के screen के नीचे ही inbuilt होगा इसमें अलग से कोई scanner नहीं लगाया जाएगा मेभी ये Samsung Galaxy 8 या iPhone 8 में हो सकता है दोस्तों अगला news update honor की तरब से है जो 360 degree camera लाने वाला है जिसे आप अपने smartphone के जरिये डारेक्ली अटेच कर सकते हैं और live streaming भी कर सकते है अपडेट sony की तरब से है जिसने technology में नया add-on किया है sony ने world fasted sd card reveal किया है जिसकी write speed 299 mbps है और read speed 300 mbps है इसकी capacity 32 gb, 64 gb और 128 gb है नेक्स अपडेट यह है कि आज से सारे window android users और iphone users अपने video zip files और photos को whatsapp contact के जरिए share कर सकते हैं इससे उनके status की privacy बनी रहेगी वो जिससे चाहें अपने status को share कर पाएंगे इसके लिए आपको अपने whatsapp को update करना होगा और status पे जाकर click करके my status के जरिए आप किसी भी media file को share कर सकते हैं नेक्स खबर यह है कि ringing bell founder के owner Mr. Mohit Goyal को arrest कर लिया गया है खबर यह आ रही है कि उन्होंने किसी dealer से लगवक 30 लाक रुपे लिये थे बदले में handset देने के लिए लेकिन उसकी low quality और कुछ तो पूरी तरह से defective होने की वज़े से जब dealer ने उन्हों उनसे बाकी पैसा refund मागा तो उन्होंने उन्हें उस dealer को और उनके family को भी धमकाया पहले भी वे freedom 251 model के लिए विवादों में घिरे रहे दोस्तों तो इसी तरह हमारा चैनल टेक्नोकॉम गुरुकूल देखते रहे हम आपको नए अपडेट्स लाकर देते रहेंगे आपको अपडेट करते रहेंगे हमारे चैनल को सब्सकाइब कीजिए लाइक कीजिए और कमेंट भी दीजिए थैंक्यू